हेलो बच्चों, मैं आनंद यादव, आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Anand study पे। प्यारे बच्चों, आज का जो टॉपिक है क्लास टेंथ की मैथ, कक्षा दस की जो गणित है एनसीईआरटी बुक, इसमें प्रश्नावली 1.3 और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, very very most important question है इसमें, यानी इसमें से एक न एक क्वेश्चन आएगा जरूर, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ये या तो ये आ सकता है, इसका दूसरा सवाल, या तीसरे में तीन सवाल, कोई ना कोई एक, या इसी तरीके से कोई और सवाल आ सकता है, ये कंफर्म हर साल आता है। तो ठीक है, इस प्रश्नावली को ध्यान से समझिएगा, एक एक स्टेप को देखिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और रेगुलर वीडियो पाना चाहते हैं शाम को सात बजे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटी आएगी उसे आल पर करके ऑन रखिएगा, जिससे हमारे सभी नोटिफिकेशन टाइम से पहुंचे और वीडियो आप आसानी से वॉच कर पाएँ। तो देखिए, इसमें जो है पहला सवाल, सिद्ध कीजिए कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। क्या करना है? रूट फाइव एक अपरिमेय सिद्ध करना है ना, रूट फाइव एक अपरिमेय सिद्ध करना है। तो हम इसका जस्ट उल्टा मानेंगे, रूट फाइव को एक परिमेय संख्या कल्पना से मानेंगे, अपनी अवधारणा से मानेंगे, कल्पना करेंगे कि रूट फाइव एक अगर परिमेय संख्या है तो बाद में अगर परिमेय संख्या अगर नहीं आता है, जो हम माने रहेंगे, अगर नहीं आएगा तो क्या हो जाएगा? अपरिमेय ही होगा। जो संख्या परिमेय नहीं हो तो वो अपरिमेय होगा, ध्यान दीजिए। और जो अपरिमेय नहीं हो वो क्या होगा? परिमेय होगा। बस दो ही होता है, ठीक। अब देखिए, सिद्ध करना है रूट फाइव, यहां मान लीजिए, माना माना रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। अगर परिमेय संख्या मान रहे हैं तो रूट फाइव के बराबर क्या होना चाहिए? रूट फाइव के बराबर पी बटे क्यू, क्योंकि परिमेय संख्या हमेशा अंश बटे हर में होता है। और यहाँ पर क्यू के बराबर जीरो तो होना ही नहीं चाहिए, ये क्यू का मान जीरो नहीं होना चाहिए। और जो पी और क्यू है, पी क्यू क्या पूर्णांक हो, पी क्यू क्या होना चाहिए? पूर्णांक होना चाहिए, पूर्णांक हो। और H C F, H C F यानी किसका, पी और क्यू का वन रहना चाहिए, H C F one. H C F का मतलब जो दोनों संख्या, दो संख्या अगर है तो जो दोनों यानी एक से कटे उसमें कॉमन कुछ ना मिले, दोनों संख्या जो है सह अभाज्य होना चाहिए, कॉमन नहीं होना चाहिए। तो क्या होता है पी बाई क्यू के रूप में, यानी जो पी का मान होगा क्यू का मान होगा, इसका एच सी एफ अगर निकालेंगे तो एक आना चाहिए, यानी सह अभाज्य संख्या होनी चाहिए, ठीक है। तो पूर्णांक भी होना चाहिए, क्यू के बराबर जीरो नहीं रहना चाहिए, एच सी एफ एक आना चाहिए। अब ये कंडीशन अगर फॉलो करता है, इसमें से कोई एक कंडीशन फॉलो नहीं करेगा तो वो क्या हो जाएगा, अपरिमेय हो जाएगा। परिमेय का ये कंडीशन है, देखिए अब यहाँ पे क्या करेंगे कि रूट फाइव है और ये पी बाई क्यू है, दोनों तरफ क्या कर देंगे, वर्ग कर देंगे। दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, जब दोनों तरफ वर्ग करेंगे रूट फाइव का वर्ग हो जाएगा और बराबर ये पी बटे क्यू का वर्ग होगा। तो स्क्वायर से रूट कट जाता है तो यहाँ बचेगा पाँच और यहाँ पी स्क्वायर ऐसे रूट फाइव का स्क्वायर वर्ग करने पर और पी बटे क्यू का स्क्वायर, तो स्क्वायर रूट कैंसिल होगा तो पाँच आएगा और यहाँ पी का स्क्वायर होगा और बटे में क्यू का स्क्वायर होगा। क्यू का क्यू इधर आ जाएगा गुणा में फाइव क्यू का स्क्वायर बराबर ये पी स्क्वायर, इसको समीकरण एक मान लो। अब समीकरण मैंने एक माना, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। अब यहाँ देख रहे हैं इसके गुणा में है ना, जब इसके गुणा में है तो इस, इसका मतलब ये है कि इस पाँच से ये विभाजित होगा। ये जो है यहाँ गुणा इधर आएगा भाग में हो जाएगा, तो पाँच से ये पी स्क्वायर विभाजित होगा। तो लिख सकते हो यहाँ चूंकि पी स्क्वायर, चूंकि पी स्क्वायर पाँच से विभाजित है, पाँच से विभाजित है, इसलिए पी भी क्या, पी भी पाँच से विभाजित विभाजित होगा। ऐसा क्यों, अभी हम आपको समझाते हैं। पाँच से विभाजित होगा। थोड़ा राइटिंग पे मत जाइएगा क्योंकि इस पे राइटिंग कम बनती है, ठीक है। अब अगर पी स्क्वायर पाँच से विभाजित है, जैसे देखो पी स्क्वायर का हम 25 ले लिए, यानी पाँच का स्क्वायर है, अगर ये पाँच से कट जाएगा ना, क्योंकि 25 जो है पाँच से कटता है, पाँच आ जाएगा। तो अगर हम सिर्फ पाँच लेंगे, इसका वर्ग छोड़ देंगे, पाँच लेंगे तो ये भी पाँच से तो कट जाएगा। अगर पी स्क्वायर जैसे पाँच की स्क्वायर पाँच से कटा तो पाँच भी पाँच से कटेगा, उसी तरह से पी स्क्वायर अगर पाँच से कट रहा है, पी स्क्वायर देखो ये गुणा में इधर आएगा भाग में, पी स्क्वायर पाँच से कट रहा है तो पी भी पाँच से कट जाएगा। अब अतः जब पी पाँच से कट रहा है, अतः हम एक दूसरी संख्या लेते हैं, यहाँ पे पी पाँच से कटेगा ना, तथा पी के बराबर पी बराबर फाइव आर लिखेंगे। क्या आर एक दूसरी संख्या ले लिया, क्योंकि इसके गुणा में है तो ये कटेगा, पाँच जो है पाँच से इधर आएगा गुणा में इधर आएगा भाग में पी बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है। अगर पाँच से विभाजित है तो पी बराबर फाइव आर ले लिया। अब पी बराबर फाइव आर जब हमने लिया, दोनों पक्षों का वर्ग कर दीजिए, यानी दोनों दोनों तरफ का वर्ग करने पर, दोनों तरफ का वर्ग करने पर, जब दोनों तरफ का वर्ग करेंगे हम तो यहाँ पर इधर देख लीजिए, दोनों तरफ का वर्ग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर, क्या होगा, पी स्क्वायर बराबर ये फाइव आर का स्क्वायर, फाइव आर का होल स्क्वायर। अब देखिए पी स्क्वायर के बराबर आ जाएगा पचास पच्चीस आर स्क्वायर ना, पच्चीस आर स्क्वायर आ गया। अब जो है पी स्क्वायर का मान क्या है, five Q square, P square का मान रखने पर, पी स्क्वायर का मान रखने पर, या ऐसे लिखो समीकरण एक से, समीकरण एक हमने माना था इसको, समीकरण एक से पी स्क्वायर का मान रखने पर, जब पी स्क्वायर का मान रखेंगे तो यहाँ पी स्क्वायर का मान क्या है, पी स्क्वायर के बराबर फाइव क्यू स्क्वायर है, तो यहाँ फाइव क्यू का स्क्वायर और ये पच्चीस आर का स्क्वायर। अब सुनिए, ये तो पाँच से कट जाएगा ना, ये पाँच से कटेगा, पचास पच्चीस आ जाएगा। अब जो है ये क्यू स्क्वायर के बराबर क्या आया, ये फाइव आर स्क्वायर. अब देखो इसके गुणा में है ना, ये इधर आएगा भाग में हो जाएगा, तो क्यू स्क्वायर पाँच से कट रहा है, विभाजित होगा, भाग में आएगा तो, तो हम यहाँ लिख सकते हैं चूंकि क्यू स्क्वायर पाँच से विभाजित है, विभाजित है, इसलिए क्यू भी, अगर जैसे हमने बताया पाँच स्क्वायर अगर पाँच से कट रहा है तो पाँच भी पाँच से कटेगा, तीन का स्क्वायर तीन से कट रहा है तीन, तीन भी तीन से कटेगा ना, वही फार्मूला इसमें है कि क्यू भी क्या होगा, क्यू स्क्वायर का पाँच से कटेगा तो क्यू भी पाँच से कट जाएगा, क्यू भी पाँच से, पाँच से विभाजित होगा, विभाजित होगा, पी भी पाँच से विभाजित होगा। अब समझो हमने यहाँ दो संख्या क्या पी और क्यू लिया था, अब यहाँ देखो कि पी जो है पाँच से विभाजित हो रहा है और यहाँ क्यू भी पाँच से विभाजित हो रहा है, तो जब दोनों संख्याएं अगर कट रही हैं तो कॉमन दोनों में मिलेगा, तो एच सी एफ कितना हो जाएगा, अर्थात अब यहाँ लिख सकते हो, इसमें ऐसे लिखो कि अतः यह हमारी, यहाँ कल्पना लिखिए चाहे अवधारणा लिखिए, एक ही बात हुई, हमारी अवधारणा अतः यह हमारी अवधारणा का विरोधाभास है, अवधारणा का विरोधाभास है, अतः यह हमारी अवधारणा का विरोधाभास है, अर्थात अर्थात यहाँ रूट फाइव रूट फाइव एक अपरिमेय अपरिमेय परिमेय संख्या है। अतः यह क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। देखो अपरिमेय संख्या है, क्योंकि ऐसे लिख सकते हो, आगे भी बढ़ा दो, क्योंकि क्योंकि PQ का HCF, HCF किसका, P और Q का पाँच है, ये दिखा देना। इसी की वजह से क्या हुआ, ये अपरिमेय हो गया। ठीक है, अब आगे देखिए अगला, हाँ ये देखो बहुत ही बढ़िया सवाल, सिद्ध कीजिए three plus two root five. अब काफी हद तक समझ में आएगा आपको कि अपरिमेय सिद्ध करना है तो इसका उल्टा हमको मानना होगा जो संख्या दिया है। माना three plus two root five एक परिमेय मान लेते हैं, ठीक है, परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है, ठीक है। अब परिमेय मानेंगे तो three plus two root five के बराबर क्या होना चाहिए, पी बटे क्यू होना चाहिए, और यहाँ जो है क्यू के बराबर जीरो नहीं रहना चाहिए, पी क्यू क्या होना चाहिए, पूर्णांक होना चाहिए। पी और क्यू जो है क्या हो, पूर्णांक हो, पी क्यू पूर्णांक हो, और एच सी एफ पी और क्यू का कितना होना चाहिए, एक होना चाहिए। ये आप हर एक सवाल में लिखना जरूर, या सहभाज्य, पी क्यू सहभाज्य हो, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे दोनों तरफ का वर्ग करने पर, दोनों तरफ का वर्ग करने पर, दोनों तरफ का वर्ग करेंगे तो ये थ्री प्लस, एक मिनट अभी वर्ग मत करिए, अभी इसको और सॉल्व कर लीजिए, वर्ग करेंगे ज़्यादा लंबा होगा। ये देखो टू रूट फाइव है बराबर ये p बटे q और ये प्लस तीन इधर जाएगा माइनस तीन, और रूट फाइव को ऐसे रहने दीजिए बराबर ये p बटे q P upon Q minus three पूरे का बटा क्या हो जाएगा, ये दो इधर आएगा, ये बटे में दो हो जाएगा। अब यहाँ देख रहे हैं ये क्या है, अपरिमेय, अभी जैसा कि हमने सिद्ध किया ये अपरिमेय है और ये देखो p बटे q परिमेय है, इसमें ये परिमेय है, ये परिमेय है। जब भी कभी परिमेय संख्या में कुछ हम जोड़ेंगे, घटाएंगे, गुणा करेंगे, भाग करेंगे तो परिमेय संख्या प्राप्त होगा। लेकिन इसका जस्ट उल्टा, अगर परिमेय में अपरिमेय को जोड़ा, घटाया, गुणा, भाग किया जाए तो अपरिमेय ही प्राप्त होगा। देखो अब जो है यहाँ लिखिए, चूंकि p बटे q माइनस थ्री बटे में टू एक परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है, जबकि, जबकि हम जानते हैं, जबकि हम जानते हैं रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। अर्थात, अर्थात ये देखिए रूट फाइव क्या है, एक अपरिमेय है, और p माइनस p बटे q माइनस थ्री बटे में टू ये बराबर नहीं है, अर्थात क्या ये बराबर नहीं हो सकता है। तो परिमेय अपरिमेय बराबर नहीं, परिमेय अपरिमेय नहीं आ रहा है, ये जो परिमेय है ये अपरिमेय बराबर नहीं है, तो ये हमारा क्या है, अवधारणा का विरोधाभास है, ये हमारी कल्पना का क्या है, विरोधाभास है। तो आप लिख सकते हैं अतः यहाँ लिखिए, अतः यह हमारी अवधारणा का विरोधाभास है, विरोधाभास है, हमारी अवधारणा का क्या है, विरोधाभास है। इसलिए, इसलिए क्या three plus three plus two root five, three plus two root five एक अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या, राइट। अब देखिए ये तो हो गया प्रूफ। अब ऐसे ही अगला सवाल देखिए, तीसरे में देखो तीन सवाल दिया और तीनों सेम उसी कंडीशन में लगेंगे। चलिए देखते हैं। फर्स्ट वाला वन बाई रूट टू अपरिमेय सिद्ध करना है, तो यहाँ मान लीजिए माना पहला नंबर ये वाला, माना वन अपान रूट टू एक बटे रूट में टू एक परिमेय मानते हैं, क्या परिमेय संख्या, एक परिमेय संख्या है, ठीक है, एक परिमेय संख्या है। जब परिमेय मानेंगे तो वन अपान रूट टू के बराबर क्या होगा, पी बटे क्यू होगा, और यहाँ पर क्यू के बराबर जीरो नहीं होना चाहिए, और पी क्यू क्या होना चाहिए, पूर्णांक होना चाहिए, पी क्यू पूर्णांक हो, ये इसकी कंडीशन है, सब में लिखना पड़ेगा आपको। और एच सी एफ इसका, एच सी एफ क्या होना चाहिए, पी क्यू का वन होना चाहिए, एच सी एफ एक होना चाहिए। अब समझो अगर जैसे हम ये कहें दो बटे तीन ये परिमेय है, अगर इसको पलट दिया तीन बटे दो कर दिया ये भी परिमेय है, तो दोनों क्या है, परिमेय है। तो हम यहाँ क्या करेंगे कि इसे देखिए वन अपान रूट टू है, इसको ऊपर कर देंगे रूट टू अपान वन, जो कि नीचे एक लिखा नहीं जाता है, इसके बराबर क्या हो जाएगा, ये उलट जाएगा, ये भी क्यू के बटे में ये पी हो जाएगा, क्यू के बटे में पी। बहुत ही सरल है, बस यही आपको दिखा देना है। चूंकि पी सॉरी क्यू, चूंकि क्यू बटे पी एक परिमेय परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, जबकि जबकि हम जानते हैं, हम जानते हैं, जबकि हम जानते हैं रूट में टू एक अपरिमेय है, एक अपरिमेय संख्या है, अर्थात अर्थात ये जो रूट टू है पी क्यू के बटे में पी बराबर नहीं होगा, अर्थात ये क्या है, बराबर नहीं है। ये हमारी कल्पना के विरुद्ध है, विरोधाभास है, मेरी अवधारणा के विरोधाभास है। यह हमारी कल्पना या विरोधा, कल्पना या अवधारणा है कही, कल्पना के, कल्पना, कल्पना का विरोधाभास है, विरोधाभास है। इसलिए, इसलिए यह, इसलिए, इसलिए वन अपान रूट में टू एक अपरिमेय है, सिद्ध हो गया, अपरिमेय है, अपरिमेय संख्या है, राइट। ये होगा आंसर। चलिए नोट कर लीजिए इसको। इसके बाद अगला देखिए सेकंड नंबर, ये सेकंड नंबर में दूसरा वाला, इसे भी हम क्या मानेंगे, उसी के जस्ट उल्टा परिमेय मानेंगे। माना seven root five, seven root five के बराबर पी बटे क्यू होगा। एक मिनट, माना सेवन रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, क्या परिमेय संख्या है। अगर ये परिमेय है तो सेवन, सेवन रूट फाइव के बराबर क्या होना चाहिए, पी बटे में क्यू होना चाहिए, और जहां पर क्यू का मान क्या होना चाहिए, जीरो नहीं रहना चाहिए, और पी क्यू क्या होना चाहिए, पूर्णांक होना चाहिए, ये पूर्णांक। और H C F P Q का क्या होना चाहिए, एच सी एफ किसका, पी और क्यू का एक रहना चाहिए। ये कंडीशन आपको लिखना ही पड़ेगा। अब ये देखिए, ये रूट में फाइव यहाँ रहेगा, सात का गुणा इधर हो जाएगा, पी बटे क्या हो जाएगा, सेवन क्यू होगा। अब यहाँ हम देख रहे हैं पी बटे सेवन क्यू परिमेय है और ये एक अपरिमेय है, तो बराबर नहीं हो सकते हैं। तो क्या होगा, चूंकि यहाँ लिखिए, चूंकि पी बटे सेवन क्यू एक परिमेय संख्या, एक परिमेय संख्या है, जबकि, जबकि हम जानते हैं, जबकि हम जानते हैं रूट में फाइव, रूट फाइव एक अपरिमेय, क्या रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। तो रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, अर्थात इसको क्या लिख सकते हो, अर्थात रूट फाइव के बराबर नहीं होगा पी बटे सेवन क्यू, ठीक है, ये दिखा देना, ये बराबर नहीं हो रहा है तो ये हमारे विरोधा के विरोधाभास हो रहा है हमारी अवधारणा या कल्पना के। तो आप इसको यहाँ से लिखिए, अतः यह हमारी अवधारणा का विरोधाभास है, अवधारणा का विरोधाभास है, इसलिए इसलिए सेवन और रूट में फाइव, सेवन रूट फाइव एक अपरिमेय है, अपरिमेय अपरिमेय संख्या है, राइट। अब नोट कर लीजिए। इसके बाद अब अगला सवाल देखिए, तीसरा नंबर, ये तीसरा नंबर सिक्स रूट टू है, तो इसको भी मानिए, माना सिक्स प्लस रूट में टू एक परिमेय, जस्ट इसका उल्टा, एक परिमेय संख्या है, परिमेय, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या अगर है तो इसके बराबर क्या लिखेंगे, सिक्स प्लस रूट में टू के बराबर हो जाएगा पी के बटे में क्यू, और यहाँ पर क्यू के बराबर जीरो नहीं है ये दिखाना होगा, और p comma q, P Q क्या पूर्णांक होना चाहिए, पूर्णांक, पी क्यू पूर्णांक हो, पी क्यू पूर्णांक हो, और एच सी एफ किसका, एच सी एफ पी और क्यू का, पी और क्यू का कितना होना चाहिए, एक रहना चाहिए, पी और क्यू का एच सी एफ एक होना चाहिए। अब देखिए ये सिक्स को इधर ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, रूट में टू इधर रहेगा और बराबर पी बटे क्यू इधर जाएगा माइनस छः। अब ये पी बटे क्यू परिमेय है तो परिमेय, ये भी परिमेय है तो घटाएंगे तो परिमेय ही आएगा। किसी भी परिमेय संख्या में जोड़ा घटाया गुणा भाग किया जाए परिमेय संख्या को तो परिमेय संख्या ही मिलेगा। लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं, देखो रूट टू है, अब यहाँ लिखिए चूंकि p बटे में q माइनस छः एक परिमेय संख्या, एक परिमेय, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, जबकि, जबकि, जबकि रूट टू, एक मिनट, जबकि ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, सॉरी, हाँ, जबकि यहाँ लिख लीजिए जबकि हम जानते हैं, हम जानते हैं कि रूट टू एक, रूट टू है ना, हाँ, रूट टू एक अपरिमेय, अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या अर्थात लिख लीजिए, अर्थात जब अपरिमेय होगा तो इसके बराबर नहीं होगा, क्योंकि ये अपरिमेय ये परिमेय है। रूट में टू के बराबर नहीं होगा क्या, पी बटे क्यू माइनस सिक्स, ठीक है। अब ये विरुद्ध हो रहा है, विरोधाभास उत्पन्न कर रहा है, परिमेय नहीं आ रहा है ये, तो यहाँ लिख सकते हो कि अतः यह हमारी, अतः यह, अतः, अतः यह हमारी अवधारणा का विरोधाभास है, विरोधाभास है, अवधारणा का विरोधाभास है। जब विरोधाभास है तो ये क्या होगा, एक अपरिमेय, इसलिए रूट में क्या है, six plus root two, six plus, इसलिए सिक्स प्लस रूट टू एक अपरिमेय है, अपरिमेय संख्या है। नोट कर लीजिए इसे या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए ये तो कंप्लीट होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको बार बार देख लीजिए, अगर रिवाइज अच्छे से कर लीजिए, एक एक सवाल इसमें का समझ में आना चाहिए। तो चलिए वीडियो लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।